हेलो गाइज वेल्कम बैक आज की वीडियो में हम देखेंगे कि मेंदी जिसे अपनी बालों पर लगाते हैं उसे एक्चुलिए हमें कैसे बिंगोना चाहिए और इसे नेचुरल आइरन हमें कैसे मिल सकता है बीना किसी अडिशनल चीज को एड किये हुए तो चलिए देखते ह हमें क्या क्या चाहिए तो यहां पर हम लेंगे यह गोद्रेज का नुपूर हिना मैंने लिया जो कि 100% प्योर हिना आप जब भी बालों में में लगाए तो प्लीज प्योर मेंदी लगाए बीना एड़ेट किसी चीज के और थोड़ा से यहां पर दही लेंगे और इसके अल अधरलेत हम कडाई में डालेंगे यह में दी मेंदी आप ड्रॉं के तरहां में लगाए और ऐसे घ्रादे c55 कांटिटिटि में जो हटे और से होगि इसे हम अच्य करेंगे अच्वकिछ अच्छ Core अच्छे से मिक्स करने के बाद अपनी थिकनेश के हिस अफिकरेंग के एडिशनल आप सिर्फ दही दही से ही इसे ना एड करें थोड़ा सा पानी इसमें एड करें अपनी ठीकनेस के अकॉर्डिंग तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इन दे सेंस कोई लंप्स ना हो इसमें इस तरीके से कुछ ऐसे हम मिक्स कर तो लोहे की कड़ाई में जैसा कि मैंने कहा हम इसे मिगो रहे हैं तो इसका कलर बहुत ही बिल्कुल चेंज हो जाएगा मैं भी आपको पांच मिनट में दिखाती हूँ आप इसे पांच मिनट के लिए सिर्फ छोड़ देंगे तो ही इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा खूझा करें तो पांच मिनट के बाद यह देखिए आप 5 मिनट के बाद में इसे फिर से मिक्स कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं हलका ब्लाक ब्लाक सा निकल रहा है यही है नेचरल आइरन एक तो हमारा दही खट्टा है उपर से लोही की कड़ाई है तो आपको मेहंदी में जरूरी नहीं है कि आप उसमें अंडा आवला कुछ भी एड करें अगर आपके पास नहीं है तो सिर्फ दही और मेहंदी से भी हो सकते हैं आप इसे पूरी रात के बा हो जाएगी 50% जो है वह ब्राउन रहेगी तो आपके उपर आपको अगर बूरी ब्लैक चाहिए तो आप इसे दो चार मिनित तक या दस मिनित तक थोड़ा सा धूप में भी रखें तो इसका कलर चेंज होगा यह जो कंडिशनर है सर्दियों में अगर आप अपने बालों प कोई एडिशनल चीजे एड करें यह बहुत ही अच्छा रहेगा जब भी आप इसे लगाए तो प्लीज एक दो घंटे तक के लिए ही रखे इसको आपको पूरा सुखाने की कोई जरूरत नहीं है तो आप देख सकते यह दस मिनट तक मैंने इसे धूप में रखा ता आप इ नहीं बनेगा और अंदर जड़ों तक पहुंचेगा नहीं और डेंडर तभी जाएगा जब आपकी यह मेहदी जड़ों में लगेगी तो अगर डेंडर अटाना है तो इसे अच्छे से लगाना बहुत जरूरी है और जो नेचुरल आइरन होगा वह आपके बालों की शाइ जरूर कर दें अपने फ्रेंज के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसे वीडियो के लिए मेंदी लगाने के पहले यह इंस्ट्रक्शन जरूर फॉलो करें बेस्ट रिजल्ट के लिए झाल कर्या है और फ़्लों की लिए दोपने करें लोगाने के लिए तो के लिए यह दो करेंगे हैं